शोलन में 30 बारिश होने से किसानों की जहरों को रौनक लोटाई है। बारिश की वज़े से किसानों की आज जगी है कि उनकी टमाटर और मटर की फसल को बारिश से भरपूर तराय मिलेगी और सुकते जा रहे हैं जमीन में भरपूर नमी आएगी जिसकी वज़े से उनकी फसल पहले से बहतर होगी और उन्हें इस सीजन में अच्छा मुनाफ़ा सोलन के किसानों ने बारिश पर खुशी जाहिर करते हुए कहा कि बारिश परदेश के लिए सभी किसानों के लिए बहुत जरूरी है और आज हुई बारिश किसानों के लिए बर्दान साबित होने वाली है उन्होंने कहा कि बारिश टमाटर और मटर की फसल के लिए बहुत जा यह फसल में जान फूंकती है उन्होंने चिंता छाहिर करते हुए कहा कि आज जिलासोलन में जंगल खटम होते जा रहा हैं पेड़ों का कटान धडले से हो रहा है जिसकी से बारिश पिछले दसक के हिसाब से बेहत कम हो रही है जिसके चलते नदी नाले सोकते जा रहे हैं पान फाइदा तो है जी पेर इतना डी है जी अगर पहले होती ने बारीश तो उसका बड़ा फाइदा था थूड़ा यह भी पानी थोड़ा बहुता पुछानों को थोड़ा-बहुता सब्जिया लग रही है उसके लिए तो कुछ फाइदा है यह पहले तो बार्षे खूब होती और अब ये जैसे कटान, अवेद कटान हो रहे हैं, पेलों जंगल काटे जा रहे हैं, इससे थोड़ा मौसम में बड़ी बारी तब्दीली हो गई, पहले अब सारी सर्दी में बारशे होती तीर ये काफी टाइम के बाद जो ये आज बारिश होई है, काफी अच्छी बारिश होई है, और इससे किसानों को बहुत ही रहत मिली है, और हर वरक को इससे फायदा मिलेगा, आगे भी जैसे गर्मियों में आपके पानी की दिक्कत किसमस से आनी थी, तो उससे कुछ हद तक जो है कि श्त्रोत नहीं है, तो नेचरल सोर्च भी हमारे खतम है तो इससे जो है काफी फायदा मिलेगा हमारे को फोड़ा रात तो कुछ मिलेगे जी लोगों को पानी की सुप जाए होगी ट्रमाटर लगाने के लिए लोगों को पानी मिल जाएगा थोड़ा बहुत होगी कुछ माटर भी पिचेता है उनको भी कुछ भाजाई ही होगा जित होड़ा लेकर हुई तो लेट है लेकि चलो क्या कर सकते जो हुई हो ठीक हुई हुई तो नहीं हुई तो